तो दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि आप एक मोबाइल से दूसरे मोबाइल में WhatsApp का ऑल डेटा कैसे transfer कर सकते हो। यानी कि आपके WhatsApp पे जो भी चैट फ़ोटोज़ हैं वो सब आप दूसरे मोबाइल के WhatsApp में कैसे transfer कर सकते हो, चलिए हम आपको बताते हैं। बट दोस्तों उससे पहले अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना। चलिए फिर शुरू करते हैं। देखो दोस्तों इसके लिए आप WhatsApp को ओपन करेंगे, उसके बाद में आप इधर थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे, फिर आप यहाँ पे सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे, फिर आप यहाँ पे नीचे आएंगे, यहाँ पे दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा चैट्स का, आप इस पर क्लिक करेंगे। फिर दोस्तों आप नीचे आएंगे, यहाँ पे दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा transfer चैट का, ये आप देख सकते हो, आप इस पर क्लिक करेंगे। फिर आप यहाँ पे स्टार्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, परमिशंस को यहाँ पे अलाउ कर देंगे, आपके सामने ऐसा कैमरा ओपन हो जाएगा, राइट। सो अब आप क्या करेंगे, अपने दूसरे वाले फ़ोन में WhatsApp को ओपन करेंगे एंड लैंग्वेज जैसे कि मैं इंग्लिश को सेलेक्ट करके देन मैं नेक्स्ट करता हूँ। उसके बाद में एग्री एंड कंटिन्यू करेंगे, परमिशंस को यहाँ पे अलाउ करते चले जाएंगे, राइट। उसके बाद में यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। यहाँ पे आपको यही वाला मोबाइल नंबर डालना है जिस नंबर से आपके फर्स्ट वाले फ़ोन में WhatsApp बना हुआ था, राइट। फिर आप नेक्स्ट करेंगे, कंटिन्यू करके परमिशंस को अलाउ करते जाएंगे। अभी ओटीपी नहीं आया है तो डोंट रिसीव कोड पे क्लिक करके रिसेंड कर देंगे। अगर इस टाइम आपका सिम यहाँ पे दूसरे मोबाइल में पड़ा होगा तो डायरेक्टली कॉल से या ऑटो वेरीफाई कर लेगा। तो अभी हमारे पास यहाँ पे ओटीपी आ चुका है, सो यहाँ पे आप कंटिन्यू करेंगे, राइट। उसके बाद में परमिशंस को ऐसे अलाउ करेंगे, आपके सामने यहाँ पे क्यूआर कोड ऐसे आ जाएगा। अब आप फर्स्ट वाले फ़ोन से ऐसे सेकंड वाले फ़ोन को क्यूआर कोड को स्कैन करेंगे एंड अभी आपके में यहाँ पे परमिशंस आ जाएगा, इसको आप एक्सेप्ट कर लेंगे, राइट। फर्स्ट वाले फ़ोन से सेकंड वाले फ़ोन में यहाँ पे WhatsApp का data transfer हो रहा है। तो गाइज इसमें थोड़ा सा टाइम लग सकता है, तो आप वेट करना। सो, अभी आप देख सकते हो यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। हम इसमें सिंपल नेक्स्ट करेंगे, इधर डन कर देंगे, तो यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे, परमिशंस को अलाउ करेंगे, नेक्स्ट। सो अभी आप देख सकते हो हमारे फर्स्ट वाले फ़ोन का WhatsApp सेकंड वाले फ़ोन में और transfer हो चुका है, सारा का सारा यहाँ पे चैट वगैरह आ चुका है। तो अभी इसमें लॉग आउट मांग रहा है, देख सकते हो लॉगिन मांग रहा है, राइट। तो गाइज इस तरीके से यहाँ पे आप एक मोबाइल से दूसरे मोबाइल में WhatsApp का ऑल डेटा transfer कर सकते हो।
और दोस्तों हो सकता है कि आपको यहाँ पे एक प्रॉब्लम फेस करना पड़ जाए कि यहाँ पे कॉन्टैक्ट का नेम ना शो हो, सिर्फ नंबर शो हो WhatsApp पे। सो ऐसी प्रॉब्लम तभी आती है जब यहाँ पे आपके इस वाले फ़ोन में कॉन्टैक्ट नंबर सेव नहीं होंगे, राइट। सो अगर ऐसा प्रॉब्लम आ जाता है तो सभी कॉन्टैक्ट नंबर को अपने इस वाले फ़ोन में सेव करो तो नाम शो करेगा, राइट।
तो दोस्तों इस तरीके से आप एक मोबाइल से दूसरे मोबाइल में WhatsApp का ऑल डेटा transfer कर सकते हो। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करो। चलिए दोस्तों हम आपसे मिलेंगे अगले न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।